बिस्मिल्लायरमन रहीम असलाम अलेकुम एक्सरसाइज 1.3 पॉर क्लास 10 पॉर आल केपी के बोट्स के पॉर्ट 3 में नालेज विद कर अंदर की जानेब से हैं खुशाने हैं बचो आज हम इसी एक्सरसाइज से कोशें वन के पॉर्ट 6 7 और 8 को स्वर्व करेंगे पॉर्ट 6 में हमें यह कहा रहा है अदर रूट x अदर रूट 3 प्लस 1 इस एकुल तो 5x प्लस 1 यहां भी रूट है यहां भी रूट है सबसे पहले इन रेडिकल के इन साइन को खतम करना होगा तो इसके लिए हम स्कुरिंग अन बहुत साइज इसको हम ले लेके हैं एक्वेश एक्वेशन 1 अब इसके बाद हम कहेंगे स्कुरिंग अन बहुत साइज है हम कहेंगे टेकिंग स्कुर्ज अन बहुत साइज आप इस तरह मत लिखेगा आप पूरा लिखेगा यह हो जाएगा एक्वेशन 1 आप 3 x plus 1 यहां भी उसके और is equal इस तरह वाइफ एक्ष प्लश वान अंडरूल यहां भी इसके विखेगा यह सके कैंसल यह सके रिखेगा इसके कैंसल दर्म्यान में प्लस है तो प्लस 2ab, a की जगह में under root x लिखूँगा, b की जगह में 3x प्लस 1, a की जगह under root x, b की जगह 3x प्लस 1 is equal to, ये under root खतम हो चुक है, 5x प्लस 1, ये उसको रुष से cancel, ये उसको रुष से cancel आपके पास आ गया, x प्लस 3x प्लस 1, प्लस 2, यहां भी under root, यहां भी under root, under root common ले ले, x multiply by 3x प्लस 1, is equal to 5x प्लस 1, अब चुक है, 6x को और, x प्लस 3x प्लस 1, ये हो गया, 4x प्लस 1, प्लस 2, x multiply 3x, x multiply 1, प्लस x is equal to 5x प्लस 1, अब ये 4x को और 1 को हम यहां से is equal to k, उस तरफ shift करेंगे, तो आपके पास यहां पर जब यह दोनों चले जाएंगे, यह दोनों वहां चले जाएंगे, यहां बच जाएगा, 2, 3x स्केर प्लस x is equal to 5x प्लस 1, माइनस 4x के 4x प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 कैंसल, ये हो गया, आपके पास 2, 3x स्केर प्लस x is equal to 5x माइनस 4x, 5x में 4x चले गए, तो ये आजाएगा, x, अब पिछले सवाल में हमने क्या किया था, इस 2 को भी वहां ले गए थे, यहां इस 2 को हम वहां नहीं ले जा सकते, अगर यहां को 2 कामन यह होदा तब हम इसको ले जाते, नहीं कि यह 2 वहां जाके x, y, 2 बन जाएगा और हमारे लिए आगे मिश्किलात पैदा करेंगा, तो इस स्टेज में इस रेडिकल को खत्म करने के लिए हम अगें, स्केरिंग उन, बोड साइट करेंगे, अब अगें स्केरिंग के लिए हम कहेंगे 2, 3 x square, plus x, all square is equal to x, अब यह square 2 पर भी है, यह square इस पर भी है, यह square होगा, यह हो जाएगा 4, और यह square इस से cancel, क्या आ जाएगा? 3 x square, plus x, is equal to x square, 4th रिजा, 12 x square, plus 4 x is equal to x square, इस x square कोई हाश हाश करते हैं, यह हो जाएगा, 12 x square minus x square, plus 4 x is equal to 0, अब 12 x पर भी है, आब 12 x मेंस ही, एक x माइनस करते हैं, तो जब एक x माइनस करें, तो यह हो जाएगा, 11 x square, plus 4 x is equal to 0, अब यह मेरे पास quadratic equation बन गई है, क्यूंकि x square आ गया है, standard form नहीं है, लेकिन quadratic equation है, अब मैं common ले लोगा, यहां भी x है, यहां भी x है, x मैंने common ले लिया, मेरे पास क्या पास गया, 11 x plus 4 is equal to 0, जब भी दो चीज़ें आपस में multiply हो रही हूं, product 0 हो, तो इसका मतलब होता है, इन दोनों में से एक चीज़ जीरो है, तो यहां हम either or situation आ गए, either x is equal to 0, और 11 x plus 4 is equal to 0, x 0 यह तो solve वह हूँ है, यहां पर 4 उदर ले जो ही हो जाएगा, 11 x is equal to minus 4, 11 both side पर divide करो, तो x is equal to minus 4y, x के दो roots मुझे find हो गए हैं, लेकिन चुक्छे यह equation radical equation है, तो मैं अब इन दोनों को verify करूंगा, कि किस के उपर यह equation 1 satisfy करती है, तो अब मेरा अग्ला step है, verification, verification के लिए 0 को x is equal to 0 को verify करने के लिए put, x is equal to 0 in equation 1, equation 1 ने x के जगा 0 लगा तो यह हो जाएगा, 0 under root plus 3 0 plus 1 is equal to 5 0 plus 1, जहां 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 एक्स लगा हुआ था, जहां जहां एक्स लगा हुआ था, वहां वहां मैंने 0 लगा दिया, जीरो का root 0 होगा, 3 multiply 0, 0 plus 1 is equal to 5 0, 0 plus 1, तो यह 0, इसमें plus करो, खुछ भी नहीं होता, 0 plus 1 यह आजाएगा under root 1, is equal to under root 1, तो left hand और right hand side बराबर हो गई, तो यह root मेरे पास 2 है, तो solution set में पहला जो मेरा answer होगा, वह 0 होगा, अब यह जो second root है, इसको verify करते हैं, आम कहेंगे put, x is equal to minus 4 by 11 in equation 1, equation 1 में x is equal to minus 4 by 11 लिखते हैं, तो इसके लिए बिस तरह होगा, जहाँ जहाँ x है, वहाँ वहाँ में लिखूंगा, minus 4 by 11, plus 3 multiply minus 4 by 11, bracket टाल दें, आप इस तरह रखें, कोई फर्क नहीं पढ़गा, plus 1 is equal to 5 multiply minus 4 by 11 plus 1, अब ये minus 4 by 11 वैसे ही आएगा, इसको हम solve नहीं करते, 3 multiply minus 1, 3 multiply minus 4 ये हो गया अपर पास, minus 12, plus, minus 12 by 11 plus 1, is equal to 5, minus 20 by 11, plus 1, minus 4 by 11, is equal to, sorry, plus 11 का LCM ले लो, और यहाँ पर 11 1 divided by 11 ये आजएगा, यहाँ पर एकुछ भी नहीं, यहाँ पर एकुछ भी नहीं, तो 1 multiply minus 12, minus 12, 11 multiply 1, is equal to, यहाँ भी 11 का LCM ले लो, 1 multiply minus 20, minus 20, 11 multiply 1, plus, minus 12 plus 11, minus 1 by 11, 11 is equal to, minus 20, plus 11, minus 9 by 11, तो यह किसी भी सूरत में मजीद solve हो सकता है, यह 3 आजाएगा, यह 2 आजाएगा, तो किसी भी सूरत में यह हमें बराबर नजर नहीं आएगा, तो, minus 4 by 11 हमारे पास, extraneous root में शुमार होगा, और हमारा, solution set है, वो होगा हमारा 0, अगले सवाल को देखने हैं, इस तरीके का part 7 है, यह जो सवाल है, इसको हम equation 1 ले लेते हैं, अच्छा आप इस सवाल दुबारा लगों, फिर इसको equation 1 लो, मैं अपना time & space बचाने के लिए ऐसे करता हूँ, फिर इदर भी रूट है, इदर भी रूट है तो आप squaring on both side, both side to squaring कर, यह हो जाएगा, 6x plus 40 minus x plus 21, is equal to x plus 5 square इदर भी, whole square इदर, यह square इसे cancel होगे, यह a minus b whole square हो जाएगा, a square, 6x plus 40, a square plus b square, x plus 21, minus, minus हाते हैं, 2, a की जगा, 6x plus 40, or b की जगा, x plus 21, is equal to, x plus 5, 21, x plus 21, 2, यह दो, multiply हो जाएगा, 6x plus 40, or, x plus, 21, 21, is equal to, is equal to, x plus, y, up, 6x plus 6, 6x, plus x, 7x plus 40, plus 21, 40, 21, यह हो जाएगा, 61, minus 2, 6x plus 40, 20, अच्छा, यहाँ multiply हो रहे हैं, हम multiply कर देते हैं, आगे नहीं लिजाते, 6x multiply x, 6x, 6x multiply 21, to, 6, 10, 60, 20, 26x plus, 126x, 40 multiply x, plus 40x, 40 multiply 21, 40, 10, 840 plus, 840 is equal to, x plus 5, 7x to 61, वहाँ shift हो जाएगे, तो यहाँ आपके पास बाद जाएगा, minus 2, 6x उसके, 128, 6x, 40x, plus 166x, plus 840, is equal to, is equal to, x plus 5, or यह, minus 7x, minus 7x, minus 61, यह इसरा भी हो सकत है, minus 2, 6x, 6x square, plus 1, 66x, plus, 840, is equal to, x minus 7x, plus 5 minus 61, 1, 1, अभी आपके पास इसरा हो जो, minus 2, 6x, 6x, plus 6x, plus 840, is equal to, x minus 7x, minus 6x, plus 5, minus 61, minus 56, अब बच्चों यहां पर, minus 2 है, तो हम यहां भी, minus 2, common ले लेते हैं, तो यह आगिया, minus 2, 6x square plus, 1, 66x, plus, 840, is equal to, minus 2, common, यहां क्या आजाएगा, 3x plus, 28, अब यह, minus 2, minus 2 से, cancel होगया, आपके पाश्बाजी गया, 6x square plus, 166x, plus, 840, under root is equal to, 3x plus, 20, अब इस, radical के निशान को खत्म करने के लिए, हम कहेंगे, again, squaring on, both sides, तो, again squaring कर ले, यह इस तरह हो जाएगा, यह आपके पास हो जाएगा, 6x square plus 1, 66x plus, 840, square is equal to, 2, 3x plus, 28, whole square, whole square, second, आपके पास हाएगा, 6x square plus, 1, 66x plus, 840, is equal to, 3x square, 2, 2, 2, 2, 2, 2, तरहेगा, आपके पास, 6x square, plus 1, 66x plus, 840, is equal to, 3x square, 3, 3s are 9, 9, x x square, x square, x square, plus, 28, whole square, 7, 84, 28, x 28, यह हमाई पास बराबर होता है, 784 के, 2, 3s are 6, 6, 28, 168, x, आप calculator पर चेक कर लें, कोई mistake ना होगा, अब अग्ले step, यह 9x square है, यह 6x square है, 9x square अगर इदर आजाए, इदर आजाए तो फिर मेरे पास माइनस ने आजाएगा, मैं चाहता हूँ, फिर मुझे माइनस कामन ले ला होगा, तो एक extra step, तो इनको यहां लाने की बजाए, इनको इसको वहाँ shift कर दें, इसको वहाँ shift कर दें, और इसको वहाँ shift कर दें, जब यह तीनों वहाँ चले जाएंगे तो यहाँ बच जाएगा, जीरो, यहां क्या आजाएगा, 9x square, और यह 6x square यहां आके, माइनस 6x square, इसके बाद है, प्लस 784, अच्छा चलो मैं तरिकी के साथ कर लेता हूँ, आप confusion न होजाए, 9x square, प्लस 784, प्लस 168x, यह वहाँ जाके, माइनस 6x square, माइनस 166x, माइनस 840, अब मैंने क्या करना है, x square वाले को x square वाले के साथ, simple x वाले को simple x वाले के साथ, और आम नंबर को जोगें, आम नंबर के साथ, माइनस प्लस 0 भी होग करना है, तो यह होजाए, 0 is equal to rearrange करो, 9x square, और फिर x square वाले ले हो, माइनस 6x square, फिर है, 168x, माइनस 166 है, फिर है, plus 784, माइनस 840, अब आप लोगों ने इस तरह करना है, कि 0 is equal to 9x square में, 6x square माइनस हो जाए, आपके पास क्या बाज़ गया, आपके पास बाज़ गया, 3x square, 168 में से, 166 माइनस करें, तो यह आपके पास आ जाएगा, 2x, plus 2x, 784 में से, 840 को माइनस करें, तो यह आपके पास आ जाएगा, minus 56, उल्टा करके लिखें तो यह हो जाएगा, 3x square plus, 2x minus, 56 is equal to 0, तो यह मेरे पास, quadratic equation, standard form में, तयार हो गई है, अब मैंने, इसको, क्या करने हैं, factorization के तरगे, factorization का process simple है, 3 को 56 से multiply करो, तो मेरे पास आ जाता है, minus 168, दो ऐसे number चाहिए, जिनको multiply करो तो मेरे पास answer आए, 168, लेकिन इनी दो number को जब plus करों, तो मेरे पास answer आए, 2, तो इसके लिए, कामन से number है, 12 multiply 14, 12, 14, 12 multiply 14, 12 14 जा 168, और, minus 12 plus 14, minus 12 plus 14, is equal to plus 2, minus 12 plus 14, is equal to minus 168, तो यहां मैं कहूंगा, 3 x square, plus 2 x जागा मैं लिख दूँगा, minus 12 x, plus 14 x, minus 56, is equal to 0, इन दो term में क्या common है, 3 common है, x common है, क्या बाज़ गया, x minus 4, यहां, 14 common है, क्या बाज़ गया, यही वापर स्लिपनगा, x minus 4 is equal to 0, check करो, 14 multiply x, 14 x, plus minus minus 14, 4 जा 56, अब, x minus 4 common लेने तो हो जाएगा, x minus 4, 3 x plus 14, is equal to 0, जब भी, आपके पास दो चीज़े multiply हो रहे हैं, product 0 तो इसका मतलब है, इन दोनों में से एक चीज़ 0 के बराबर होगी, तो इसका मतलब है, x minus 4 is equal to 0, यह, 3 x plus 14, is equal to 0, x minus 4 अगर 0 है, तो x is equal to 4, 3 x plus 14 अगर 0 है, तो 3 x is equal to 14 वहाँ जाएगा, 3 both sides पे divide करें, तो आपके पास दूसरा set बन रहा है, x is equal to minus 14 by 3, अब अग्ले step में, हम इन दोनों roots की verification करते हैं, तो verification में हम इसरा करेंगे, आप पूरा लिखा करें, put x is equal to 4 in equation 1, जहाँ जहाँ x लगा हुए, वहाँ 4 लगा हुए, 6 4 plus 40 under root minus 4 plus 21 under root is equal to 4 plus 5, 6 4s are 24, 24 plus 40, 64 here आजाएगा, 64 minus 425 is equal to 9, इसको मजीद आगे लेजे, 64 होता है, 8 8 to 64, तो आजाएगा, 8 minus, 55 to 25 होता है, 5 is equal to 9, का root होता है, 3, 8 minus 5 मेरे पास आगिया, 3, 3 is equal to 3, तो यह मेरे पास है, अब यह दूसरा root, x is equal to minus 14 by 3, इसको verify करते हैं, 2nd root को verify करने के लिए हम कहेंगे, put, x is equal to minus 14 by 3 in, equation 1, equation 1 में issue put करें, तो यह हो जाएगा, 6, x के जगा लिखेंगे, 14 by 3, plus 40, minus 14 by 3 plus 21, is equal to 14 by 3 plus 5, इसको simplify करते हैं, 6 multiply 14, यह आजाएगा आपके पास, 84, 84 by 3, plus 40, minus, यह मैं वहाँ लिख जेता हूँ, कि आपको थोड़ी सी, शहुलात हो जाए, 84 by 3, plus 40, 3, minus, 14 by 3, plus 21, is equal to 14 by 3, plus 5, इस साइड पर आजाओ आजाओ, आप 3 LCM हो जाएगा, 1 multiply 84, यह आजाएगा 84, 14 multiply 3, 120, यहाँ पर भी 3 LCM, यहाँ 1 होगा, 1 multiply 14, 14, 3 multiply 21, 63, 3, is equal to, यहाँ पर 1 होगा, 3 or 1 LCM, 3, 1 multiply 14, 14, 3 multiply 5, 15, 20, तो यह किसे भी तूरत में, हमें equal नहीं लग रहाँ, 84 plus 120, यह आजाएगा, 204 by 3, minus 14 plus 63, यह आजाएगा, 77 by 3, is equal to 14 plus 15, 29 by 3, तो यह किसे भी तूरत में, equal नहीं हैं, तो यह मेरे पास, false है, और solution से टुमेदा हो जाएगा, 4, अगले सवाल को देखने हैं, question number 8, same to same वही तरीक है, जो हमने 607 में किया था, मैं जली जली इसको साल करता हूं, कि आपको कोई समझा जाएगा, solution में सबसे पहले आप इसको equation 1 ले लेंगे, उसके बाद आप squaring on both sides करेंगे, तो यह हो जाएगा, 2x-3 plus plus 2x plus 4 is equal to 6x plus 13, आप 1 whole square इतर लगा देंगे, और 1 square इतर लगा देंगे, यह square तो इसके साथ cancel हो जाएगा, यह a plus b whole square, यह आ जाएगा a square, a square, a square plus, b square और यह a plus है तो आ जाएगा, plus 2, a की जाएगा फिर, 2x minus 3, और b की जाएगा, 2x plus 4, is equal to, 6x plus, 13, यह इसका रश्षे cancel, यह इसका रश्षे cancel आपके पास बाज गया, 2x minus 3, plus 2x, plus 4, plus 2, यह दोनों multiply हो रहे हैं, हम under root common ले ले लेते हैं, 2x minus 3, multiply with, 2x plus 4, is equal to, 6x plus 13, यह 2x, यह 2x हो गया, 4x minus 3 plus 4, यह आ जाएगा, plus 1, plus 2, 2x multiply 2x, यह हो जाएगा, 4x, 2x multiply 4, 2x multiply 4, 2 for the 8, 8x, minus 3, minus 3 2, minus 6x, minus plus, minus 3 4, 12, is equal to, 6x plus 13, 3, यह 4x और यह 1, वहाँ shift हो जाएगा, तो यहाँ बच जाएगा, 2 multiply by, 4x square, plus 8x minus 6x, plus, 2x minus 12, is equal to, 6x, plus 13, 4x से जर आ जाएगा, minus 4x, plus 1 है यहाँ आखे, minus 1 बन जाएगा, यह आपके पास यह वैसे ही राएगा, 4x square, plus, 2x, minus 12, is equal to, 6x, minus 4x, 6x में, 4x minus करो यह आ जाएगा आपके पास, 2x, plus 13, minus 1, plus 12, अब यहाँ 2 multiply हो रहा है तो यहाँ हम 2 common ले लेते हैं, 2 common ले लो तो क्या जाएगा, x plus 6, यह वैसे ही हो जाएगा, 4x square plus, 2x minus 12, यह 2, और यह तो cancel, आपके पास बास गया, 4x square plus, 2x minus 12, is equal to, x plus 6, और यह under root यहाँ वैसे ही होगा, अब इस under root को खत्म करने के लिए हम कहेंगे, again, squaring on both sides, both sides पर 12 squaring करेंगे, तो यह आपके पासे से हो जाएगा, 4x square plus, 2x minus 12, whole square is equal to, x plus 6, whole square, 2 square से cancel यह आजाएगा, 4x square plus, 2x minus 12, is equal to, a square, plus, b square, plus 2, a, b, a की जगा x लिखाओ, b की जगा 6, यह आपके पास बन गया, 4x square plus, 2x minus 12, is equal to, x square, plus 36, plus, 12x, अब यहाँ 4x से यहाँ x है, तो जहाँ x की power ज्यादा है, ज्यादा पैसा कम पैसे को अपनी तरफ खेंचता है, तो यह इसको इदर खेंच लेगा, यह इदर आजाएगा, तो फिर यह इदर आजाएगा, और यह इदर आजाएगा, तो इस साइट पे हो जाएगा, यह हो जाएगा, 4x square, plus 2x, minus 12x square, यहाँ के minus हो जाएगा, minus x square, minus 36, minus 12x, is equal to, जब यह तीनों यहाँ आजाएगा, यहाँ के बजाएगा, 0, 4x, अब इसको दार रियर्रेंज करो, 4x square minus x square, plus 2x minus 12x, minus 12 minus 36 is equal to 0, यह हो जाएगा, 4x में x square निकालो यह हो जाएगा, 3x square, plus 2x minus 12x यह हो जाएगा, minus 10x, minus 12 minus 36 यह आजाएगा, minus 48 is equal to 0, अब यह हमारे पास quadratic equation, standard form में, convert हो गई, अब आप इसको क्या करें, factorization करें, 3 को, आप multiply करें, 48 से, यह आजाएगा, 1, 8, 120, 3, 144, ठीक है, 3 multiply, minus 48 is equal to minus 144, दो ऐसे number चाहएगे, जिनको multiply करूँ तो, मेरे पास minus 1, 44 आए, जब plus करूँ तो, मेरे पास, minus 10 आए, अब वो number मेरे पास है, 144 के लिए, 1810 जाएगा, यहाँ, 18 multiply 8, ठीक है, minus 18 multiply 8, और इसी तरह, minus 18 plus 8, तो यह दो number हैं, मेरे पास, factors मिल गए हैं, तो यह हो जाएगा, 3x उसके, plus 8x, minus 18x, minus 48, is equal to 0, इदर x कामन है, तो यह आजाएगा, 3x, plus 8, इदर 18, 48, यह दोनों 6 के multiples हैं, माइनस दोनों जाएगा, माइनस 6 कामन, यह आजाएगा, 3x plus 8, is equal to 0, तो यह आपके पास हो जाएगा, 3x plus 8, कामन ले लो, वह बाकी क्या है, x minus 6, is equal to 0, जब दो चीजे, multiply हो रही हो, तो आपके पास ऐसी situation होती है, यह तो, 3x, plus 8, is equal to 0 होगा, x minus 6, is equal to 0, x is equal to 6, और अगर 3x plus 8, 0 हो तो यह हो जाएगा, 3x is equal to minus 8, 3 इदर भी, 3 इदर भी, x is equal to minus 8, यह दो रूट्स आपके पास आगे हैं, अब थोटा सा आपका assignment है, इन दोनों रूट्स की verification, आप खुद करेंगे पहले, इसको आप इदर पुट करके देखें, फिर इसको आप इदर पुट करके देखें, तरीका वह ही है जो हमने 607 में किया है, बाइद वे बता दूँ जादा चांस है, यह जो है आपके पास verify कर देगा, satisfy कर देगा, और यह जो है, फिर भी आप खुद से चेक कर लेता कि आपको पता चले, आप कितने पांड़ में हैं, तो इसके साथ हमारा राज का लेक्चर अपनी इसकताम को पहुंचाओ, आगले लेक्चर में, इसी एकसरसाइज के question 9, question 10 को solve करेंगे, वीडियो पसंद आईए, इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और हमारे चैनल को subscribe करें, नेक्स्ट वीडियो में में लकात होगी, अपना खियाल लगएगा, अल्लाहफ़,